हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 20 अप्रैल 2019 और यह हमारी 131वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसे आप सॉल्व जरूर करें। और अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में भारत और किस देश के बीच नौसेना अभ्यास का आयोजन किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है वियतनाम। हाल ही में भारत और वियतनाम के बीच नौसेना अभ्यास का आयोजन किया गया है। दोस्तों, इस चार दिवसीय अभ्यास का आयोजन वियतनाम के कैम रनह खाड़ी में किया गया है। यह इस युद्ध अभ्यास का उद्देश्य दोनों बलों के बीच ऑपरेशनल सहयोग को बढ़ावा देना है। अब दोस्तों बात आई है वियतनाम की, तो आपको मैप में वियतनाम के बारे में बता दें। मैप में ये जगह वियतनाम को दर्शाती है, राजधानी है और करेंसी है डोंग।
हनोई।
वियतनाम के राष्ट्रपति हैं न्योन फू ट्रोंग और वियतनाम को स्वतंत्रता 2 सितंबर 1945 में मिली थी। तो दोस्तों इतना आपको वियतनाम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश 2020 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो इसका सही ऑप्शन है सऊदी अरब। सऊदी अरब 2020 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। इस सम्मेलन का आयोजन नवंबर 2030 में रियाद में किया जाएगा। दोस्तों जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बारे में आपको बता दें, यह एक केंद्रीय बैंकों और सरकारों का अंतर्राष्ट्रीय फोरम है। इसका गठन 26 सितंबर 1999 में किया गया था। भारत सहित इसमें विश्व के 20 बड़े सदस्य देश शामिल हैं। दोस्तों अब बात आई है सऊदी अरब की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह सऊदी अरब को दर्शाती है। सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और करेंसी है सऊदी रियाल। दोस्तों किंग है मोहम्मद सलमान। तो इतना आपको सऊदी अरब के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन पहलवान 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में विश्व रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंचे हैं? तो इसका सही ऑप्शन है बजरंग पूनिया। हाल ही में बजरंग पूनिया 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में विश्व रैंकिंग में पहले स्थान पर पहुंची है। ये रूस के पहलवान अखमेद चकेव से अंठावन पॉइंट आगे है। इन्होंने 2013 में एशिया कुश्ती चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता था। फिर 2017 में एशिया कुश्ती चैंपियनशिप में ही गोल्ड मेडल जीता था। तो दोस्तों इतना आपको बजरंग पूनिया के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के साथ वरुण युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है फ्रांस। हाल ही में भारत और फ्रांस के बीच वरुण युद्ध अभ्यास का आयोजन किया जाएगा। इस अभ्यास का आयोजन फ्रांस और भारत के बीच मई में किया जाएगा। मिग 21 के लड़ाकू विमान, INS Vikramaditya, FNS Charles de Gaulle जैसे एयरक्राफ्ट विमान इसके हिस्सा होंगे। साथ ही इसमें पनडुब्बी रोधी अभ्यास का आयोजन भी किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है फ्रांस की, तो आपको मैप में फ्रांस के बारे में बता दें। मैप में ये जगह फ्रांस को दर्शाती है। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, करेंसी है यूरो और फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमानुअल मैक्रोन। तो दोस्तों, इतना आपको फ्रांस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने कैबिनेट सहित इस्तीफा दिया है? तो इसका सही ऑप्शन है माली। हाल ही में माली के प्रधानमंत्री ने कैबिनेट के सहित अपना इस्तीफा दिया है। यहाँ के प्रधानमंत्री सोमलियो बेवेये मेगा ने इस्तीफा दिया है। माली की मोमती क्षेत्र में हुई हिंसा को रोकने में नाकाम रहे, जिसके कारण इन्हें इस्तीफा देना पड़ा है। दोस्तों, इस हिंसा में 160 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। दोस्तों, अब बात आई है माली की, तो आपको इसके बारे में बता दें। माली की राजधानी है बमाको, करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। माली के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम बाउबाकर और स्वतंत्रता इसको 20 जून 1960 में स्वतंत्रता मिली थी। तो दोस्तों, इतना आपको माली के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2019 रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान है? जिसका सही ऑप्शन है 140वां। भारत का इस सूचकांक में 140वां स्थान है। भारत 2018 में इस लिस्ट में 138वें स्थान पर था, अब फिसलकर 140वें स्थान पर पहुंच गया है। टॉप 10 देशों में नॉर्वे पहले स्थान पर, फिनलैंड दूसरे और स्वीडन तीसरे स्थान पर मौजूद है। दोस्तों, यह सूचकांक रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर ने जारी की है। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर की स्थापना 1985 में की गई थी। स्थापना करता है रॉबर्ट मेनार्ड और रेमी लॉरी। दोस्तों, इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है और महानिदेशक है क्रिस्टोग्राफ कैलोडर। तो दोस्तों, इतना आपको रिपोर्टर्स बॉर्डर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में हीरालाल गायकवाड़ ट्रॉफी आयोजित की जा रही है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में हीरालाल गायकवाड़ ट्रॉफी आयोजित की गई थी।
इसके मैच कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम में खेले गए थे। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। भोपाल को झीलों का शहर कहा जाता है। Madhyapradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में भोपाल में की गई थी। वन विहार नेशनल पार्क भोपाल में ही स्थित है। ताजुल मस्जिद, जो भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है, भोपाल में ही स्थित है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया था। और दोस्तों, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को मिसाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण भोपाल में हजारों मौतें हो गई थीं। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व धरोहर दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 18 अप्रैल। हाल ही में 18 अप्रैल को विश्व धरोहर दिवस मनाया गया है। इस दिवस का उद्देश्य पूरे विश्व में मानव सभ्यता से जुड़े ऐतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों के संरक्षण के प्रति जागरूकता फैलाना है। यह दिवस यूनेस्को द्वारा घोषित किया गया है। दोस्तों, विश्व धरोहर दिवस को वर्ल्ड हेरिटेज डे के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, अब बात आई है यूनेस्को की, तो आपको इसके बारे में बता दें, यूनेस्को का full form United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation होता है। यूनेस्को की स्थापना 4 नवंबर 1946 में की गई थी। हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है और हेड है आंद्रे अजुलाय। तो दोस्तों, इतना आपको यूनेस्को के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में देश का पहला 108 फीट ऊंचा समवंसरण मंदिर बनाया जा रहा है? जिसका सही ऑप्शन है विदिशा। दोस्तों, हाल ही में विदिशा में देश का पहला 108 फीट ऊंचा समवंसरण मंदिर बनाया जा रहा है। इस मंदिर के अंदर कोई भी स्तंभ नहीं होगा। यह मंदिर 18 बीघा जमीन पर बनाया जा रहा है। 2020 में बनकर तैयार हो जाएगा। विदिशा में जैन के 10वें तीर्थकर शीतलनाथ का जन्म और ज्ञान की सिद्धि हुई थी। और दोस्तों, खास बात यह है इस मंदिर की कि इस मंदिर में जैन धर्म के पूरे 24 तीर्थकरों की स्थापना की जाएगी। दोस्तों, यह मंदिर भारत की संसद जैसा दिखेगा, तो आपको इस मंदिर के बारे में इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में स्वीप कार्यक्रम के तहत मतदान बढ़ाने पर पुरस्कार दिया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है सागर। हाल ही में सागर जिले में स्वीप कार्यक्रम के तहत मतदान बढ़ाने पर पुरस्कार दिया जाएगा। सागर संभाग आयुक्त मनोहर दुबे ने इस पुरस्कार को देने के निर्देश दिए हैं। जिन क्षेत्रों में पिछली बार 50% मतदान हुआ था, उन क्षेत्रों में अगर 10% या उससे अधिक मतदान बढ़ा
तो तीन हज़ार रुपये दिए जाएँगे।
इसी प्रकार अगर 80% वाले क्षेत्रों में मतदान बढ़ा तो 1000 रुपये दिए जाएंगे।
दोस्तों, अब बात आई है सागर जिले की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको सागर जिले के बारे में बता दें। सागर जिले में पहला फॉरेंसिक लैब बनाया गया था MadhyaPradesh का। डॉक्टर हरी सिंह गौर विश्वविद्यालय, जो MadhyaPradesh की प्रथम विश्वविद्यालय है, यह सागर में ही स्थापित की गई है। ऊधम सिंह द्वारा 1660 में सागर की स्थापना की गई थी। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर जिले में ही स्थित है। दोस्तों, MadhyaPradesh का दूसरा पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज सागर में ही स्थित है और पहला ट्रेनिंग कॉलेज इंदौर में है। दोस्तों, आपचंद की गुफाएं यहीं पर मौजूद हैं। तो इतना आपको सागर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का सबसे बड़ा अल्ट्रा सोलर पावर प्रोजेक्ट कहाँ बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है रीवा। रीवा में देश का सबसे बड़ा अल्ट्रा सोलर पावर प्रोजेक्ट बनाया गया है। हाल ही में दिल्ली में केंद्रीय सचिवालय से जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम तक मेट्रो का संचालन रीवा से उत्पन्न सौर ऊर्जा से किया गया है, इसलिए ये खास क्वेश्चन बन जाता है। दोस्तों, रीवा प्लांट से 27 मेगावाट ऊर्जा की पूर्ति की जाती है, जिसे बढ़ाकर 99 यानी 99 मेगावाट किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है रीवा की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको रीवा जिले के बारे में बता दें। सफेद शेरों की भूमि के नाम से रीवा को जाना जाता है। फॉरेस्टिक गार्ड ट्रेनिंग स्कूल रीवा में ही स्थित है। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी केंद्र यहाँ बनाया गया है और त्योंथर पुरातात्विक स्थल रीवा में ही स्थित है। दोस्तों, चचाई जलप्रपात जो प्रदेश का सबसे ऊंचा 130 मीटर ऊंचा जलप्रपात है और यह बीहड़ नदी पर है, यह भी रीवा जिले में ही स्थित है। इसके अलावा केवटी बहुटी ये जलप्रपात भी रीवा जिले में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको रीवा जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में नगर निगम स्वच्छ कार्ड दे रहा है? जिसका सही ऑप्शन है इंदौर। इंदौर में नगर निगम स्वच्छ कार्ड दे रहा है। इंदौर सफाई और स्वच्छता के मामले में MadhyaPradesh में नंबर वन है ही, और अब हाल ही में ये पहल शुरू की गई है स्वच्छ कार्ड की। इस कार्ड को देने का मूल मकसद लोगों को स्वच्छ भारत अभियान में भागीदारी बढ़ाना है और स्वच्छता के प्रति जागरूकता फैलाना है। नगर निगम अब तक चौहत्तर हजार सात सौ पचास कार्ड बांट चुका है और इसका लक्ष्य शहर में लगभग दो लाख कार्ड बांटना है। तो इतना आपको इस स्वच्छ कार्ड के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर MadhyaPradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। दोस्तों, हमारी MadhyaPradesh की 30 इंपॉर्टेंट डेज वाली सीरीज का तीसरा पार्ट आ चुका है, आप जाकर उसे देखिए। यह बहुत ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल पार्ट है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।